JK Media देखने वाले सभी दर्शकों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो कल जिस तरह से 12th class के नतीजे घोषित हुए Jammu Kashmir State Board of School Education के, तो बच्चों ने जो मेहनत की थी वो मेहनत बच्चों की रंग लाई है और कहीं ना कहीं बच्चे जिन्होंने अपने फ्यूचर प्लान सेट किए थे उसके ऊपर बच्चों ने अब काम करना शुरू कर दिया, क्योंकि अब थोड़ा सा रिलैक्स फील कर रहे हैं बच्चे जिस तरह से 12th का रिजल्ट आउट हुआ है। तो हमने कल आपको रूबरू करवाया सांबा के एक टॉपर से, इसी के चलते अब हम आपको एक और सांबा की होनहार बेटी Suhani Sambyal से मिलाने जा रहे हैं। Suhani Sambyal ने 12th class के रिजल्ट में अच्छे मार्क्स हासिल किए, 97.4% मार्क्स हासिल किए, यानी 487 मार्क्स जो हैं इस बच्ची ने लिए हैं 500 में से आर्ट्स स्ट्रीम की अगर बात करें तो। आज सुहानी से जानने की कोशिश करेंगे कि कितनी मेहनत करनी पड़ती है एक लक्ष्य को हासिल करने के लिए, और पूरे ज़िला सांबा के लिए ये एक Proud Moment है, ये गर्व की बात है कि हमारे सांबा ज़िला के बच्चे भी कम नहीं है, वो लगातार निरंतर आगे बढ़ रहे हैं। तो सुहानी हमारे साथ मौजूद हैं, सुहानी के पेरेंट्स हमारे साथ मौजूद, मौजूद हैं, स्कूल प्रिंसिपल हमारे साथ हैं। आज इनसे जानने की कोशिश करेंगे और इस बेहतरीन पल को आपके साथ साझा करने की कोशिश करेंगे। सुहानी, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और आपने अच्छे मार्क्स हासिल किए, 97.4% काफ़ी अच्छे मार्क्स हैं, 487 मार्क्स आपके आए हैं। तो आर्ट्स स्ट्रीम में आपने ये मुकाम हासिल किया, कितनी मेहनत करनी पड़ती है इस मुकाम को हासिल करने के लिए, आ, कितनी तैयारी आपने की थी और क्या कुछ कहेंगे इसको लेकर?
अ, मेहनत तो बहुत करनी पड़ती है, साथ ही साथ अपना पूरा डेली रूटीन होता है, तो उसको ही अ, अगर आप रोज़ एक परफेक्ट रूटीन बना के फॉलो करोगे तभी आप एक इतना अच्छा स्कोर कर सकते हो।
बिल्कुल, तो मैं जानना चाहता हूँ कि, अ, ये फीलिंग्स जो रिज़ल्ट से पहले की और रिज़ल्ट के बाद की, क्योंकि कहीं ना कहीं काफ़ी क्यूरियोसिटी होती है बच्चों में, वेट कर रहे थे बच्चे की 12th का रिज़ल्ट आखिर कब निकलेगा, तो फाइनली रिज़ल्ट आया है, तो इसको लेकर क्या कहेंगे?
रिज़ल्ट से दो तीन दिन पहले ऐसे इंट्यूशन तो हो रहा था कि सिक्स जून को ही निकलेगा रिज़ल्ट, थोड़ी एंग्जाइटी भी हो रही थी, पर रिज़ल्ट निकलने के बाद थोड़ा सा अ, थोड़ा प्लेजेंट लगा, थोड़ा दिमाग थोड़ा माइंड फ्रेश हो गया था, काफ़ी अच्छा लगा रिज़ल्ट देखने के बाद।
तो फैमिली की फीलिंग्स भी जानना चाहूँगा रिज़ल्ट से पहले की और रिज़ल्ट के बाद की।
फैमिली तो पूरा उनको विश्वास था कि अच्छे मार्क्स आएंगे और मार्क्स आने के बाद भी सब बहुत खुश हैं, सब बहुत प्राउड फील कर रहे हैं।
बिल्कुल। अच्छा, आर्ट्स स्ट्रीम आपने चूज़ किया था, तो इसके पीछे के मैं रीज़न भी जाना, जानना चाहता हूँ, क्योंकि हर बच्चे का एक, आ, गोल होता है कि मुझे ये अपना गोल अचीव करना है इस फील्ड में जाके, तो इसको लेकर क्या कहेंगे, आर्ट्स स्ट्रीम आपने चूज़ किया था?
अ, मैं, मैंने जब स्ट्रीम चूज़ करना था तब मैंने देखा था कि काफ़ी रैट रेस जैसी हो गई थी, सब कोई जेई पे जा रहा था, कोई नीट पे जा रहा था। मैंने ह्यूमैनिटीज़ इसलिए रखा था ताकि उसमें बहुत ज़्यादा स्कोप था और काफ़ी डिफरेंट फील्ड थी जिसको मैं आगे परस्यू कर सकती हूँ।
यानी आप ये कह सकते हैं कि सिविल सर्विसेज की तरफ जाना चाहते हैं आगे?
हाँ बिल्कुल।
उसके लिए भी हम अटैम्प्ट करेंगे। बाकी टीचिंग में भी जाएंगे अगर मौका मिलता है तो। बाकी सिविल सर्विसेज में तो अटैम्प्ट रहेगा।
बिल्कुल। अच्छा, आपके जो मार्क्स आए हैं, किस किस सब्जेक्ट में कितने मार्क्स हैं, मैं जानना चाहता हूँ। कौन सा आपका फेवरेट सब्जेक्ट था जिसको लेकर आपने काफ़ी मेहनत की थी?
ऐसे मेरे कंप्यूटर में 100 है, मैथ्स में 98 है, इंग्लिश में 98 है, पॉलिटिकल में 94 है और ज्योग्राफी में 97 है। फेवरेट सब्जेक्ट मैं कहूँ जिससे सबसे ज़्यादा डर लगता था वो मैथ्स था, उसको लेके मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी। मेरे हिसाब से अच्छे मार्क्स हैं उसमें भी।
अच्छे मार्क्स आ गए। अच्छा, क्या आपने डे प्लान अपना बनाया था, रूटीन बनाई थी कि किस तरह स्टडी करनी है? और जब बच्चे 12th में एंटर करते हैं तो बच्चे वहीं से अपना बेस बनाते हैं और कुछ बच्चे जो वो आखिर में पढ़ाई शुरू करते हैं, वो बोझ बन जाता है। मैं पूरा आपसे शेड्यूल जानना चाहता हूँ।
शेड्यूल सुबह उठ, स्कूल से जाने से पहले ही 1 घंटा एक्स्ट्रा पहले उठना पड़ता है ताकि जो भी स्कूल में पहले पढ़ाने वाला हो वो मैं पहले ही कवर कर लूँ ताकि स्कूल में ज़्यादा अच्छे से समझ आए। उसके बाद स्कूल के बाद कोचिंग होती थी और उसके बाद घर में जो भी दिन का रिवाइज़ जितना भी पढ़ा था वो रिवाइज़ किया जाता था। लास्ट में कोई भी हॉबी वगैरह रहती थी तो वो की जाती थी।
बिल्कुल। आपने कहा कि मुझे सिविल सर्विसेज की तरफ जाना है, तो इसको लेकर आपका कोई आइडल होगा जिसको आप फॉलो करते हो, उनको फॉलो करके कुछ चीज़ें अपने अंदर ढालते हो?
डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम मैं कहूँगी वो मेरे आइडल हैं। वो काफ़ी इंस्पायरिंग है मेरे हिसाब से और यूथ के लिए काफ़ी उन्होंने इंस्पिरेशन मेरे हिसाब से रखी है। वही मेरे आइडल हैं।
आइडल है, बिल्कुल। तो इसी के साथ साथ ये भी पूछूंगा कि बच्चों को ये होता है कि हम पढ़ाई भी कर रहे हैं, हमें अपने आप को फ्रेश भी रखना है, बोझ नहीं लेना है, कोई एंजाइटी ना हो जाए, उसको लेकर क्या कुछ एक्टिविटीज़ आप अपनाते थे, क्या कुछ हॉबीज़ हैं आपकी?
मेरी हॉबीज़ हैं ड्राइंग, स्केचिंग या म्यूज़िक प्ले करना हो गया या फिर गिटार बजाना हो गया या फिर कोई भी अगर माइंड फ्रेश करना हो, वॉक पे चले गए, उससे मेरा माइंड काफ़ी फ्रेश हो जाता था और स्टडीज़ में काफ़ी हेल्प हो जाती थी।
अब मैं मेन सवाल पे आऊँगा कि टीचर्स का रोल बड़ा अहम रोल होता है। टीचर्स आपको यहाँ तक पहुँचाते हैं और उसी के साथ साथ आपके पेरेंट्स जो आपको मोटिवेट करते हैं, आपको हर तरह का सपोर्ट करते हैं। मैं दोनों तरफ के सपोर्ट को लेकर जानना चाहूँगा, किस तरह से आप उनकी उम्मीदों पर खरा उतरे?
टीचर्स तो हर एक काफ़ी अच्छे से सपोर्ट किया, सबने बहुत अच्छे से गाइड किया था। प्रिंसिपल सर जिन्होंने बहुत मोटिवेट किया था, हर रोज़ बोलते थे कि जिन पे उन्हें हम पे बिलीव था इसलिए वो हमें रोज़ मोटिवेट करते थे। अंटू सर जिन्होंने मेरे को बहुत हेल्प की, जिनकी वजह से मैं शायद इतने मार्क्स नहीं ले पाती। रंजना मैम, सपना मैम, भूमिका मैम, जो भी जितने भी टीचर्स जिन्होंने मेरे हर एक सब्जेक्ट में हेल्प की है, मैं उनको बहुत thank you करूँगी। पेरेंट्स जिन्होंने फाइनेंशियली, मेंटली प्राइवेसी प्रोवाइड की है, डिस्टर्ब नहीं किया, काफ़ी सपोर्ट रहा है सबका।
बिल्कुल, ये तो हम बात कर रहे थे सुहानी की, लेकिन मुझे याद है सुहानी से मैं दूसरी बार मिल रहा हूँ, यानी सुहानी का एक इंटरव्यू मैं पहले भी कर चुका हूँ, तब जब इस बच्ची ने 10th class में अच्छे मार्क्स हासिल किए थे। और इनके भाई आर्यवीर जो सांबा की शान है, उनसे भी मैं रूबरू हो चुका हूँ और अब वो जो है बीटेक कर रहे हैं शायद।
हाँ जी।
बिल्कुल, वो बीटेक की तैयारी कर रहे हैं। देखिए, भाई ने अच्छे नंबर लाए आर्यवीर ने, और बहन के लिए इंस्पिरेशन बने, और बहन भी उनकी उम्मीदों पर खरा उतरी है और उसी के साथ साथ अपने पेरेंट्स की उम्मीदों पर खरा उतरी है। तो जब आर्यवीर दोबारा से एक मुकाम हासिल करके आएंगे तो मैं आपको एक बार फिर से ज़रूर मिलाऊंगा, कुछ और बात भी करेंगे, लेकिन सबसे पहले पेरेंट्स से जानने की कोशिश करते हैं, क्योंकि पेरेंट्स जिनको ये रहता है कि उनके बच्चे अच्छा करेंगे, एक अच्छे मुकाम पर पहुंचेंगे, और उन्हें भी आप ये कह सकते हैं कि एक चिंता उनकी ख़त्म हो जाती है। सर, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपके दोनों बच्चे एक अच्छे मुकाम पर पहुँचे हैं, अच्छी मेहनत उन्होंने की है, आर्यवीर हो या सुहानी हो। तो सुहानी के इस रिजल्ट को लेकर क्या कहेंगे, कैसी फीलिंग्स थी और अब किस तरह से खुशी का ये पल जो आया है, इसे किस तरह से आप सेलिब्रेट कर रहे हैं?
सर, खुशी तो बहुत है, दोनों बच्चों ने नाम रोशन किया है। तो सुहानी के रिज़ल्ट पे भी वैसे ही सेलिब्रेट किया जैसे आर्यवीर के रिज़ल्ट पे किया था। तो इन्होंने दोनों बच्चों ने मुझे बहुत मेरा मान बढ़ाया है।
बिल्कुल, और आपको भी उम्मीदें होती हैं कि बच्चे एक अच्छे मुकाम पर पहुंच जाएं, तो फिर चिंता किसी बात की नहीं।
बिल्कुल सर, ये ऐसे ही होता है, क्योंकि मैं भी एजुकेशन डिपार्टमेंट में हूँ, तो सभी बच्चों को मैं अपने बच्चे ही समझ के चलता हूँ। तो उनकी ब्लेसिंग्स की वजह से आज मेरे बच्चे कहीं मुकाम पे पहुँचे हैं।
बिल्कुल, सुहानी को लेकर क्या कहेंगे, कैसी बच्ची है, घर में किस तरह से आपकी मदद करती है, आप इनकी तमाम डिमांड्स को भी पूरा करते हैं, जो भी इनको रिक्वायरमेंट्स रहती हैं, तो मैं जानना चाहूँगा, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि वो खुल के बोलती नहीं है, थोड़ा सा शाई फील करती है।
ये दोनों बच्चों का ऐसे ही है, क्योंकि ये घर से बाहर ही नहीं निकले कभी। जैसे निकलते हैं घूमने के लिए जाते हैं, लेकिन ऐसे नहीं कि वैसे बैग छोड़ा और भाग गए या जो वो ऐसा नहीं है। जब घर में ही रहना है, बस ज़्यादा पढ़ाई की तरफ।
पढ़ाई की तरफ ज़्यादा ध्यान।
और मैं ख़ास करके बाकी पेरेंट्स से भी यही कहूँगा कि बच्चों को आप जिस स्कूल में डालते हो वहीं पे रखा करो, क्योंकि वहाँ से उठा के दो क्लासें वहाँ पढ़ाई, दो क्लासें वहाँ पढ़ाई, इससे बच्चा जो है बेस ख़राब हो जाता है।
बेस ख़राब होता।
तो दूसरा ये कि बच्चे जब घर में आए तो पहले हम तो इनको बोलते नहीं, छोटी क्लासेस थी तो हम इनको बोलते थे कि इनको करना पड़ता है, बिठाना पड़ता है थोड़ी देर, तो फिर इनकी आदत बन जाती है। तो आजकल के पेरेंट्स क्या करते हैं कि बच्चों की तरफ ध्यान ही नहीं देते हैं, और वो क्या बैग बच्चे ने छोड़ा और बच्चा कहाँ गया पेरेंट्स को पता ही नहीं है।
बिल्कुल।
तो ये हमें सभी पेरेंट्स को इनके बारे में, बच्चों के बारे में ज़्यादा ध्यान देना चाहिए।
बिल्कुल, ये गर्व का पल है आपके लिए।
जी बिल्कुल सर, मेरे लिए।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो सुहानी की मदर भी मेरे साथ हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। मदर और बेटी का बॉन्ड जो बड़ा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, बड़ा एक फ्रेंड्स वाला बॉन्ड है, तो कैसे आप इस खुशी को सेलिब्रेट कर रहे हैं? आपकी बच्ची ने ये मुकाम हासिल किया है, मेहनत की है, आज बच्ची इस जगह पर पहुंची है।
आज बहुत ज़्यादा खुशी है मेरे को, फील प्राउड हो रहा है, बहुत फील प्राउड हो रहा है। और साथ में लग रहा है कि आज भगवान ने आज पूरा साथ दिया हमारा भी। उसके दादा दादी हैं, नाना नानी, उन सबका आशीर्वाद से मुझे लगता है यहाँ पर ये पहुँची है। दोनों बच्चों ने अच्छा अच्छे नंबर लिए हैं और हमारा हमें प्राउड फील करवाया आज।
तो अ, मैं जानना चाहूँगा कि घर में किस तरह से अ, सुहानी स्टडीज़ की तरफ ध्यान देती है, आपकी मदद भी करती है, क्योंकि मैंने जैसे कहा कि बॉन्ड मदर और बेटी का बड़ा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, इसको लेकर क्या कहेंगे?
पूरा समझो पढ़ाई पे भी पढ़ा, किचन में हेल्प करवाती है, पढ़ाई में भी अपना जो पढ़ना है इसने पढ़ना है, बोलने की ज़रूरत नहीं है दोनों बच्चों की। इसको भी नहीं बोला ने कभी, नहीं बेटे को बोला।
अपनी मर्ज़ी से पढ़ना है और अपना अपना जैसे रूटीन रखा हुआ ना पढ़ने का, वो पढ़ते हैं।
बेटा आर्यवीर भी एक कहते हैं कि बड़ा मेहनती है, बेटी भी बड़ी मेहनती है, दोनों बच्चे आपके बड़ा अच्छा कर रहे हैं। तो ये भी एक बड़ा होता है कि बच्चे इस तरह से बड़े किस्मत वालों को मिलते हैं।
चलो, मैं यही बोलती हूँ, बड़ों का आशीर्वाद है और साथ में इनकी अपनी किस्मत है और अपना दिमाग है, <laughs> यही कहूँगी मैं।
और अब जैसे सिविल सर्विसेज के लिए तैयारी कर रही है बच्ची, तो कैसे सपोर्ट मिलने वाला है? क्योंकि पेरेंट्स का सपोर्ट तो ऑलवेज रहता है।
हाँ जी, करेंगे अब जैसे इनको पता है कि कैसे करना है आगे, अपना किसी से गाइडेंस लेंगे या कुछ करेंगे आगे अपनी तैयारी पूरी अच्छे से।
और पेरेंट्स का रोल बड़ा अहम रहता है कि बच्चे अगर चाहते हैं कि मुझे इस फील्ड में जाना है तो बच्चों को रोकना नहीं चाहिए, हाँ। उन्हें उसी फील्ड में भेजना चाहिए, अदरवाइज कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे।
हाँ, बच्चों को यही है कि प्रेशर नहीं करो उनको, जहाँ पर जाना है ना, जिस जगह उनको पता है, आजकल बच्चे समझदार हैं, उनको पता है, जो फ़ोन में सोशल मीडिया में सब कुछ पता है, वो गाइडेंस वहाँ से ले लेते हैं, पेरेंट्स भी करते हैं सपोर्ट, टीचर्स करते हैं सपोर्ट, तो उसकी वजह से बच्चे आजकल उनको बताने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा गाइडेंस करनी पड़ती है लेकिन, और बच्चे का इंटरेस्ट भी देखना पड़ता है कि किस तरफ है उनका, तो बच्चों को प्रेशर नहीं करो, जो करना चाहते हैं वो करने दो उनको।
बिल्कुल। तो इस समय मुबारकबाद देने वालों को भी आपको फ़ोन, रिश्तेदारों के, तमाम चाहने वालों के, घर में खुशी का माहौल है, चलिए, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ, सबके आ रहे हैं, हाँ जी, हाँ, सबके आ रहे हैं, खुशी का माहौल है पूरा।
अच्छा सुहानी, मैं भी यही जानना चाहता था कि घर में सबकी कॉल्स आ रहे होंगे आपको, आपके नाना नानी, आपके जितने भी रिलेटिव्स हैं, तो कैसा लग रहा है कि यार मुझे आज एक गर्व करो, फील करवाने का मौका मिला है?
हाँ, इसमें तो बहुत खुशी मिलती है कि सब जितने भी हमारे शुभचिंतक हैं वो सब फ़ोन कर रहे हैं, सब कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं सबके, सब वीडियो कॉल्स कर रहे हैं घर पे, वो तो काफ़ी खुशी का फील होती है उस टाइम पे।
बिल्कुल। अच्छा, बाकी बच्चों को क्या आपका मैसेज रहेगा जो भी 12th में आएंगे, जो एग्ज़ाम देंगे, तो उनको क्या कुछ टिप्स आप देना चाहते हैं, किस तरह से स्टडीज़ करनी है?
स्टडीज़ तो जैसे आप 12th में जैसे ही एंटर होते हो तो आपको अगर एक दो महीना थोड़ा सा चिल करना है आप कर सकते हो, उसके बाद आपको रेगुलर एक रूटीन रखना ही पड़ेगा जिसमें आप हर एक सब्जेक्ट को लेकर चलो, ना कि सिर्फ एक पे ही फोकस करो। बाकी अगर आप 90% आप दिसंबर से पहले अगर कवर कर लेते हो तो आपको बाद में बिल्कुल तकलीफ़ नहीं होगी का सिलेबस कवर करने में।
बिल्कुल। तो अभी रिज़ल्ट भी निकल गया, अभी फ्यूचर प्लान्स आप अपने बना चुके हो, लेकिन उससे पहले किस तरह से आप इंजॉय कर रहे हो इस पूरे गैप की अगर बात करें, जो कुछ दिन आपको भी मिले हुए हैं कि आप इंजॉय कर सकते हो?
फैमिली के साथ आउटिंग हो जाती है, फ्रेंड्स के साथ थोड़ा ट्रैकिंग पे चले जाते हैं, या फिर कोई भी अच्छी जगह हो गई, अभी जैसे गर्मी का माहौल है तो हिमाचल हो गया, हाँ, हिल स्टेशंस पे, वहाँ पे घूम लेते हैं।
हिल स्टेशंस पे। चलिए, बिल्कुल। अच्छा सर, आपसे भी जानना चाहूँगा कि क्या कहेंगे आपकी जी, करिए, करिए।
बिल्कुल, हमारे साथ यहाँ स्कूल के प्रिंसिपल भी यहाँ हमारे साथ बैठे हुए हैं। इनसे भी हम एक मैसेज लेने की कोशिश करेंगे कि अपने बच्चों को क्या मैसेज देना चाहते हैं। सर, क्या कहेंगे, एक Proud Moment है आपके लिए, आपके बच्चे ये मुकाम हासिल करके आए हैं।
हाँ ऋषि जी, मैं आपका बड़ा धन्यवादी हूँ कि आप जब भी आते हो हमारे स्कूल में कुछ ना कुछ हो तो भी आते हैं। तो हमें बहुत प्राउड फील हुआ कि इस साल हमारे दो बच्चे बंशम प्रगाल और Suhani Sambyal, ये दोनों ने पोजीशन हासिल की है और ये बंशम की फिफ्थ पोजीशन है, इसकी नाइन्थ पोजीशन है। तो हमें बड़ी खुशी होती है कि बच्चे हमारे आगे बढ़ रहे हैं। हमारा सब छोटा सा स्कूल है सांबा में ये, तो इस स्कूल में दाखिल होने के लिए कि बच्चे आते हैं, बिल्डिंग देखते हैं बिल्डिंग है कि नहीं, लेकिन हम क्योंकि पहाड़ों वाली बिल्डिंग है, यहाँ पे बिल्डिंग छोटी सी है हमारी, लेकिन हमारे इन बच्चों ने बहुत नाम किया। हर साल कोई ना कोई हम हिट करते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं देते हैं पोजीशन, पोजीशन देते हैं। बच्चे हमारे लगभग अच्छे होते हैं। आजकल तो बहुत ज़्यादा मैं देखता हूँ कि बड़े ऑफिस में मेरे बच्चे स्कूल के पहुँच गए हैं वहाँ पे, तो मुझे बड़ी खुशी होती है कि मेरे बच्चे कहीं ना कहीं पहुँच गए हैं। तो आगे आगे भी ऐसा ही रहेगा कि अपनी जहाँ जब तक हमारी जान है तो हम इन बच्चों पे कुर्बान हैं। ऐसा कोई नहीं है कि हम आज सोए रहेंगे घर में, नहीं, हम इन बच्चों के लिए करते रहेंगे, कुछ ना कुछ करते रहेंगे।
सुहानी को लेकर क्या कहेंगे, काफ़ी मेहनत की है और आपने बड़ा सुनने में आ रहा है कि फोर्स भी किया था कि मेडिकल या नॉन मेडिकल की तरफ आए।
जब ये मेरे पास देखो, इसके पेरेंट्स की, इसकी दादी जो है ना, दादी का ज़्यादा मेरे ख्याल में रोल है सारा।
रोल है।
तो इसकी मम्मी बेचारी ऐसे हैं, बेचारे कोई सख्त स्वभाव के नहीं है, डैडी भी इसके ऐसे ही हैं। दादी ने इनको कहा कि शिशु निकेतन में डाल दो, तो ये इन्होंने विश्वास किया, शिशु निकेतन में डाल दिया इनको। दोनों भाई ने बच्चों को डाला, हम पे विश्वास रखा, हमने इनको पोजीशन हिट करके दी है। तो मैं यही कहूँगा कि सोनी जब नई नई आई मेरे पास तो मैंने इसको कहा, बेटा मेडिकल में देखो, आप डॉक्टर बन जाओ, एक बच्चा आपका भाई इंजीनियर बन गया है, तो आप मेडिकल की तरफ चलो। मैंने सोचा लड़की कर जाएगी, सौ परसेंट करेगी। लेकिन पापा, इसके पापा को भी कहा, कहना पूछ लो इसको क्या कहती है। मैंने कहा दस पंद्रह दिन बैठो बेटा, कुछ नहीं होता है, बैठो, नहीं लगेगा अच्छा। फिर इसने पापा से कहा, मेरे सामने तो बोली नहीं बेचारी, पापा से कहा पापा नहीं, मैंने आर्ट्स ही करनी है। तो मैंने सोचा ये अकेली है, कैसे काम करें। आर्ट्स में लगभग सांबा में बच्चे समझते हैं आर्ट्स ऐसे ही होती है, समझे ना, यहाँ का फैशन है कि नॉन मेडिकल मेडिकल रखना है, तो हम भी उसी फैशन के साथ चल रहे थे।
चलिए
फिर मैं देखा कि ये नहीं मान रही है, तो एक लड़का आ गया, बंशम आ गया, वो उसने जब एडमिशन लिया तो मैंने कहा ये दो हो गया, सेट हो गया हमारे पास, अभी हम नहीं छोड़ेंगे इनको, दोनों को हिट करके रखेंगे। तो इनके साथ और भी बच्चे हैं, उनकी डिस्टिंक्शन आई हैं इनको देख देख के, तो इनकी पोजीशन आई है और ये समझो कि Proud Moment है इसकी, बहुत ज़्यादा।
चलिए, Proud Moment है। चलिए, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं और सुहानी आपको शुभकामनाएं, आपको भी शुभकामनाएं और आपको भी शुभकामनाएं। अच्छा, एक चीज़ मैं जानना चाहता हूँ, जैसे आर्यवीर आपके भाई, वो भी सिविल सर्विसेज की तरफ जो वो जान, जाने के लिए ट्राई कर रहे हैं कि इसमें जो वो कुछ अच्छा करके दिखाया जाए।
हाँ, वो सोच रहे हैं अभी थर्ड ईयर चल रहा है उसका और अभी इंटर्नशिप चल रही है और फोर्थ ईयर कंप्लीट होने के बाद वो अभी शायद कोचिंग की और भी अपना माइंड शायद रखे और सिविल सर्विसेज की तरफ भी ट्राई करे।
या, यानी यानी हम ये कह सकते हैं कि आने वाले वक्त में सांबा से दो आईएएस ऑफिसर बनने वाले हैं, दोनों भाई बहन हैं।
<laughs> प्रोबेबली शायद मिल जाए, होप फॉर द बेस्ट.
बिल्कुल, होप फॉर द बेस्ट. बच्चों ने जो मेहनत की है, बच्चों ने वो मुकाम हासिल किया है और बच्चों के जो फ्यूचर प्लान है उसको लेकर बच्चे काम कर रहे हैं। अब अपनी अपनी फील्ड में बच्चे जाएंगे। देखिए, 12th क्लास आपकी क्लियर हो चुकी है, अब यहाँ से ज़िंदगी का एक नया मोड़ शुरू होगा और उस मोड़ को कवर करने के लिए बच्चों ने मेहनत शुरू कर दी है। मैं भी बड़ा प्राउड फील कर रहा हूँ कि सुहानी और सुहानी के भाई दोनों को मैं कवर कर चुका हूँ और दोनों बड़े इंटेलिजेंट आप कह सकते हैं, अ, अपनी मेहनत से यहाँ तक पहुँचे हैं, मम्मी पापा के सपोर्ट से, अपने ग्रैंड पेरेंट्स की सपोर्ट से यहाँ तक पहुँचे, स्कूल टीचर्स ने बड़ा सपोर्ट किया है और आगे भी इसी तरह से इन सभी की उम्मीदों पर ये खरा उतरेंगे और जो भी इन्होंने सपने संजोए हैं उन सपनों को ये साकार करेंगे। जो सपना इन्होंने संजोया था वो साकार हो चुका है, एक पड़ाव पार हो चुका है। लेकिन उसी के साथ साथ उन बच्चों को भी मेरा मैसेज रहेगा जो बच्चे मार्क्स कम लाए हैं। देखिए, मार्क्स कम लाए या ज़्यादा लाए, ये चल चलता रहता है, कंपटीशन का तो दौर है, हम देख रहे हैं, लेकिन डिमोरलाइज बिल्कुल नहीं होना है। कोई ऐसा स्टेप ना उठाएं जिससे पेरेंट्स आ, आहत हो जाते हैं, सोसाइटी में गलत गलत मैसेज चला जाता है। ये तरह इस तरह के स्टेप्स आपने नहीं लेने हैं। हम इन बच्चों को इसलिए आपसे रूबरू कराते हैं ताकि आपके लिए ये बच्चे इंस्पिरेशन बने, आप इनसे कुछ सीखें और उन चीज़ों को अपने अंदर ढाल के एक अच्छे मुकाम पर पहुँचे। ये हमारी कोशिश रहती है बच्चों को मिलाने की, लेकिन डिमोरलाइज बिल्कुल नहीं होना। जो बच्चे आ, किसी वजह से कम मार्क्स लाते हैं, उनके पास वक्त है, वो प्रैक्टिस करें, वो मेहनत करें, वो अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। हार आपको कभी नहीं माननी है। आप एक उम्मीद आ, की किरण जो वो साथ लेकर चलें, आप ज़रूर खरा उतरेंगे अपने पेरेंट्स की उम्मीदों पर, अपने चाहने वालों की उम्मीदों पर। यही कहना चाहता हूं। तो सुहानी और सुहानी के परिवार को और स्कूल के प्रिंसिपल को बहुत बहुत शुभकामनाएं। सुहानी आर्ट्स स्ट्रीम में 487 मार्क्स लाई है आउट ऑफ 500, तो परसेंटेज है 97.4% मार्क्स और आईएएस ऑफिसर बनने का सपना है। ये सपना इनका ज़रूर साकार हो, इसी की हम जो वो भगवान से दुआ करते हैं। फिलहाल के लिए ऋषि के जुड़िए JK media.